खैर, आपने टाइटल और थंबनेल तो देख ही लिया है कि इस वीडियो में हम 10 free blogging tools के बारे में डिस्कस करेंगे, बट उससे भी पहले इंपॉर्टेंट ये है कि आपको मेरी बात क्यों माननी चाहिए, आपको क्यों मुझ पर बिलीव करना चाहिए और इस वीडियो को आप क्यों देखो, क्योंकि मेरे पास आपको दिखाने के लिए रिजल्ट्स हैं। तो मैं आपको लेके चलता हूं अपने स्क्रीन पे। यह है गूगल सर्च कंसोल का अकाउंट। एक बार आपके सामने रिफ्रेश करूंगा, कुछ भी एडिटिंग यहाँ पे नहीं करूंगा। एक बार ये पेज रिफ्रेश हो जाए, बिकॉज सारी चीज़ें देखिए ट्रांसपेरेंट रहनी चाहिए। तो ये है गूगल सर्च कंसोल का अकाउंट। मेरे ब्लॉग का यूआरएल भी आप देख लो, websoftglobal.com, जो कि मेरी बिजनेस वेबसाइट है। इसमें मैं आर्टिकल्स वगैरह भी टाइम टाइम पे लिखता रहता हूँ। टोटल तीन महीने में कितने क्लिक्स हैं? सत्रह हजार दो सौ क्लिक्स हैं और तीन लाख से ज्यादा का इंप्रेशन गया है। चार्ट भी आपके सामने है पर डे के हिसाब से। लास्ट ट्वेंटी एट डेज में थोड़ी अच्छी ग्रोथ हुई है मेरे ब्लॉग की, ये देखो आप, है ना। लास्ट 28 डेज में तकरीबन एक लाख के आसपास का इंप्रेशन गया है और 9000 गूगल सर्च क्लिक्स आए हैं। चार्ट भी आप देख सकते हो, जैसे 10 दिसंबर को तीन हज़ार आठ सौ छियानवे का इंप्रेशन है और क्लिक्स 602 गए हैं। वहीं अभी लास्ट ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर, आज है 25 दिसंबर, इस वक्त मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो इंप्रेशन गया है बत्तीस सौ से भी ज्यादा और क्लिक्स एक दिन में 312 आए हैं, वो भी गूगल सर्च से। नीचे कई सारे कीवर्ड्स भी हैं। अब कीवर्ड्स हमें छुपाने पड़ते हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट इसको हम डिस्क्लोज नहीं कर सकते, वरना कॉम्पिटिशन हर एक कीवर्ड पे बढ़ जाता है। कई सारे हमारे कॉम्पिटिटर्स हैं जो हमारा अच्छा नहीं चाहते, इसलिए कीवर्ड्स ना कई सारे फैक्टर्स से हाइड करने के। एनीवेज, तो यहाँ पे आप देखो इंप्रेशन हर एक कीवर्ड के लिए कितना गया है, क्लिक्स कितने आए हैं। बात करें अगर कंट्रीज की, तो मोस्टली जो ट्रैफिक आ रहा है वो इंडिया से है। देखो यहाँ पे है ना, इंडिया से सात हज़ार छह सौ अड़सठ क्लिक्स आए हैं अभी लास्ट अट्ठाईस दिन में। बाकी पाकिस्तान, बांग्लादेश, कुछ अननोन रीजन भी है, यूएई से भी है, यूके, यूएस, सब जगह से ट्रैफिक थोड़ा बहुत आ रहा है। और जितने भी क्लिक्स और ये इंप्रेशंस वगैरह आप देख रहे हो, ये कहीं ना कहीं जब मैंने ब्लॉगिंग शुरुआत की थी तब फ्री टूल्स को यूज़ किया था। तो चलते हैं अपने पहले फ्री टूल की तरफ, जो कि है सूवले। शायद आपने इस टूल का नाम कभी ना सुना हो, बट बड़े कमाल का टूल है। तो आपको सिंपली गूगल पे जाना है और यहाँ पे आप टाइप करोगे S O O V L E Soovle. Now let's click on the very first link. अब ये टूल क्या कर सकता है वो मैं आपको समझाता हूं। ये tool different different search engines के ऊपर जो जो मेन मेन क्वेरी सर्च की जाती है उसकी पूरी लिस्ट आपको सजेस्ट करेगा। जैसे मान लो आपका निश है डिजिटल मार्केटिंग, जैसे मेरा निश है वेबसाइट डेवलपमेंट का, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कीवर्ड टाइप करूंगा मेक अ वेबसाइट। तो यहां पर देखो, अब मेक अ वेबसाइट मैंने सर्च बॉक्स में डाला है, तो गूगल के ऊपर ये कुछ ऐसी पॉपुलर क्वेरीज हैं जो इस पर्टिकुलर कीवर्ड से रिलेटेड सर्च की जाती हैं। तो यहां से आपको कीवर्ड का आइडिया मिल जाता है। अमेजन डॉट कॉम पे इस कीवर्ड से रिलेटेड कोई भी क्वेरी टाइप नहीं की जाती है, तो कोई रिजल्ट नहीं है। वहीं याहू पे इस कीवर्ड से रिलेटेड एक कीवर्ड है how to make a website from scratch, या कई सारे और भी सजेशन है, आठ दस सजेशन दिखाता है। बिंग के ऊपर इस कीवर्ड से रिलेटेड ये सारे कीवर्ड सर्च होते हैं, यूट्यूब पे ये हैं, और ये भी कोई एक सर्च इंजन वगैरह होगा और विकीपीडिया के रिजल्ट्स भी आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। तो आप इस सर्च बॉक्स के अंदर कोई भी कीवर्ड जो आपका है, आपको लग रहा है कि यार इस कीवर्ड के ऊपर मेरा आर्टिकल रैंक करना चाहिए और उस पर्टिकुलर कीवर्ड से रिलेटेड कुछ पॉपुलर कीवर्ड्स आपको पता करने हैं, तो ये एक ही वेबसाइट है जो आपको डिफरेंट डिफरेंट सर्च इंजन से रिजल्ट्स निकाल करके यहीं पे दिखाती है, तो आपको काफी ज्यादा टाइम भी सेव होता है। मान लो आपको आईफोन चार्जर के ऊपर एक माइक्रोनिश ब्लॉग स्टार्ट करना है, तो आपने सिंपली टाइप किया आईफोन चार्जर, यूट्यूब पे इससे रिलेटेड ये क्वेरीज हैं, बिंग पे ये क्वेरीज हैं, याहू पे ये सारी क्वेरीज हैं, गूगल पे पॉपुलर क्वेरीज ये हैं। ठीक, आप समझ गए होंगे सूवले बेसिकली क्या आपके लिए कर सकता है। अब बढ़ते हैं अपने अगले टूल की तरफ जो कि है LimeWire.com। अब लाइमवायर एक एआई टूल है जो आपके लिए कॉपीराइट फ्री इमेजेस डिजाइन करके देगा जैसा आप प्रॉम्प्ट दोगे। पहले मिड जर्नी लॉन्च हुआ था जो आपको कॉपीराइट फ्री इमेजेस डिजाइन करके देता था, बट अब वो पेड हो गया। लाइमवायर अभी भी फ्री टू यूज है, तो आपको सिंपली गूगल पे जाना है और यहां पे आप टाइप करोगे लाइमवायर। सबसे पहला लिंक आएगा LimeWire.com, let's click on it. Now अब इस टूल में आप क्या कर सकते हो, पहले आप साइन अप कर लेना, एक फ्री ऑफ कॉस्ट अकाउंट बना लेना। इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। लेफ्ट हैंड साइड पे ये है एआई स्टूडियो, इस पे आपको जाना है। अब जो ब्लॉग आप बनाते हो, ब्लॉग में अगर आप खाली टेक्स्ट ही टेक्स्ट लिख दोगे तो मजा नहीं आएगा। ब्लॉग में इमेजेस भी होनी चाहिए, बट जो इमेजेस आप गूगल इमेजेस से डाउनलोड करते हो भाई वो कॉपीराइट फ्री इमेजेस तो होती नहीं है। अगर आप उन इमेजेस को यूज करोगे तो या तो आपको उस पर्टिकुलर डिजाइनर को जिसने उस इमेज को बनाया है आपको क्रेडिट देना पड़ेगा, या फिर आप उन इमेजेस को यूज ही मत करो। तो लाइमवायर की हेल्प से आप कॉपीराइट फ्री इमेजेस खुद की डिजाइन करवा सकते हो, बस कमांड आपको देना होता है। मान लीजिए मुझे यहाँ पे एक इमेज डिजाइन करवानी है कि एक बंदा है जो इंडियन फ्लैग को लेकर के चांद पे खड़ा है, तो मैं यहाँ पे क्या टाइप करूंगा, a man holding Indian flag on the moon. बस ये कमांड हमने लिख दिया, जनरेट पे क्लिक करेंगे। अब लाइमवायर आपके लिए एक कॉपीराइट फ्री इमेज डिजाइन करके देगा। राइट हैंड साइड पे इमेज के डायमेंशंस का भी ऑप्शन है, आप 1024 बाई 1024 पिक्सल की इमेज को डिजाइन करवा सकते हो, या फिर ये वाला डायमेंशन भी चूज कर सकते हो, या फिर ये वाला डायमेंशन भी आप चूज कर सकते हो। तो ये देखो हमारे सामने एक इमेज डिजाइन होकर के आ गई है। इसको हम इस तरह से एक्सपैंड कर सकते हैं और आप राइट क्लिक करके इसे सेव भी कर सकते हो। ये आपकी बनाई हुई 100% कॉपीराइट फ्री इमेज है, इंडियन फ्लैग है, चांद है, यहाँ पे एक बंदा खड़ा है, एक और झंडा हमारा लगा हुआ है। तो भाई इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दो अगर आपको ये वाला टूल पसंद आ रहा है, और कोई भी ऐसी चीज हो, कोई ऐसा टॉपिक हो, ऐसा टूल हो जो आपको लगे कि मैं इस वीडियो में मिस कर रहा हूं, तो कमेंट करके जरूर बताना, मैं 24 घंटे में पर्सनली आपको रिप्लाई भी करूंगा। अब इस टूल की एक खास बात और भी है, आप इसको और भी ज्यादा रियलिस्टिक बना सकते हो। रियलिस्टिक मतलब और भी नेचुरल टाइप बना सकते हो। लेफ्ट हैंड साइड पे देखो, यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आपको दिख रहे होंगे, ये प्रॉम्प्ट वाला बॉक्स है, है ना। तो यहाँ पे सेम प्रॉम्प्ट लिखा हुआ है जो हमने पहले दिया था, a man holding Indian flag on the moon. आगे कुछ ऐसा भी ऐड करेंगे, please make a very realistic इमेज, ठीक है। रियलिस्टिक मतलब बहुत नेचुरल दिखेगी। देन जनरेट इमेज पे क्लिक करते हैं and we need to wait for a couple of seconds. देखो इमेज की डिजाइनिंग प्रोसेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। अब और भी रियलिस्टिक इमेज आपको दिखाई देगी। Here you go, है ना। एक बार इसे एक्सपेंड करते हैं। देखो काफी नेचुरल टाइप की इमेज है, मतलब रियल टाइप का बंदा दिख रहा है। इससे पहले वाली इमेज में कार्टूनिश टाइप का था। तो सब कुछ डिपेंड करता है प्रॉम्प्ट के ऊपर, आप कैसा कमांड देते हो, कैसा प्रॉम्प्ट देते हो। ये भी 100% कॉपीराइट फ्री इमेज है, आप इसे डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो, ठीक। देन आफ्टर बढ़ते हैं हमने तीसरे टूल की तरफ जो एक ब्लॉगर के लिए बेहद जरूरी है, ahrefs.com। कई लोग उसको ahrefs.com भी कहते हैं, कुछ लोग ahref भी कहते हैं। खैर प्रोनाउंसिएशन तो जो भी है, बट ये टूल काफी कमाल का है और आप स्टार्टिंग में 100% फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर सकते हो। एक ब्लॉग की सक्सेस के पीछे कीवर्ड का सबसे बड़ा रोल है। अगर आपने गलत कीवर्ड चूज किया है जिसको लोग सर्च ही नहीं करते, या ऐसा कीवर्ड जिसमें सर्च वॉल्यूम तो ज्यादा है लेकिन कंपटीशन भी ज्यादा है, तो आप उस कीवर्ड पे कभी रैंक नहीं कर पाओगे, या फिर आपको कई महीने कई साल लग जाएंगे उस कीवर्ड पर रैंक करने में। तो स्टार्टिंग में आपको ऐसे कीवर्ड्स को फाइंड आउट करना है जिसपे कंपटीशन कम है और सर्च वॉल्यूम भी ठीक ठाक है। तो आप ऐसे कीवर्ड्स को सर्च करने में हेल्प करेगा ahrefs.com। आपको सिंपली यूआरएल ओपन करना है ahrefs.com। तो Ahrefs की ऑफिशियल वेबसाइट है। स्क्रॉल डाउन करेंगे और फुटर में आपको एक लिंक मिलेगा कीवर्ड जनरेटर। अब ये एक फ्री कीवर्ड जनरेटर टूल है, बिगिनिंग में ब्लॉगर्स के लिए बड़े काम का है। यहां से आप कीवर्ड आइडियाज जनरेट करवा सकते हो। जैसे मान लीजिए आपका निश है आईफोन चार्जर, आपने मान लो आईफोन चार्जर के ऊपर एक माइक्रो निश ब्लॉग शुरू किया है, तो यहां पे हमने आईफोन चार्जर कीवर्ड टाइप कर दिया। देन कंट्री सिलेक्शन का एक ड्रॉप डाउन दिया हुआ है। अब यहां से आप दुनिया का कोई भी कंट्री चूज कर सकते हो। जैसे यहां पे अभी right now United State selected है। अब जैसे ही आप फाइंड कीवर्ड्स पे क्लिक करोगे तो ये टूल आपको वो रिजल्ट्स निकाल के देगा जो यूनाइटेड स्टेट में सर्च किए जाते हैं इस कीवर्ड से रिलेटेड। तो फाइंड कीवर्ड्स पे हम क्लिक करेंगे। ओके, अब यहां पर आपको कई सारे कीवर्ड आइडियाज मिलेंगे जो आईफोन चार्जर से रिलेटेड हैं। कितने कीवर्ड्स आइडियाज मिल रहे हैं? 19,646 कीवर्ड आइडियाज हैं। तो पहले समझते हैं कि ये बेसिकली इंटरफेस एक्चुअल में कैसे आपकी हेल्प कर सकता है। सबसे टॉप पे एक कीवर्ड दिया है आईफोन चार्जर, जो हमारा मेन कीवर्ड है। देन आफ्टर इसके बाद लिखा है केडी। केडी का मतलब कीवर्ड डिफिकल्टी। इस कीवर्ड की कीवर्ड डिफिकल्टी कितनी है? 8। मतलब हर एक कीवर्ड को 100 में से कुछ रेटिंग दी जाती है, कुछ मार्क्स दिए जाते हैं। अगर मार्क्स कम है तो आपके लिए गुड न्यूज है। तो यहां पर इस कीवर्ड की जो रेटिंग है, जो केडी है, वो सिर्फ 8 है, मतलब हमारे लिए गुड न्यूज है। इस पे कंपटीशन कम है। जिसकी केडी कम होती है ना, उस पे कंपटीशन कम होता है, मतलब ज्यादा ब्लॉगर्स उस कीवर्ड पे काम नहीं कर रहे हैं, तो आप उस कीवर्ड को चूज कर सकते हो। एक फैक्टर तो ये है। दूसरा फैक्टर है वॉल्यूम। वॉल्यूम का मतलब होता है कि हर महीने इस कीवर्ड को गूगल पे कितनी बार टाइप करके सर्च किया जाता है। टोटल 46,000 बार सर्च किया जाता है। तो ये भी एक अच्छी न्यूज है, अच्छा खासा सर्च वॉल्यूम है, आप इस कीवर्ड को चूज कर सकते हो। वहीं एक और कीवर्ड है फास्ट आईफोन चार्जर।
ये कीवर्ड है जिसकी कीवर्ड डिफिकल्टी कितनी है, 60 है, तो ये हमारे लिए गुड न्यूज़ नहीं है। इस कीवर्ड पे ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन दिख रहा है हमें, भले सर्च वॉल्यूम 6100 का है, बट कई सारे अदर ब्लॉगर्स पहले ही इस कीवर्ड पे काम कर रहे हैं, तो आप उन्हें जल्दी आउट रैंक नहीं कर पाओगे, आपको काफ़ी टाइम लग जाएगा अपने ब्लॉग को रैंक करवाने में। तो हम इस कीवर्ड को चूज नहीं करेंगे। तो एहरेफ्स बेसिकली आपकी हेल्प करता है कीवर्ड रिसर्च में, आपकी हेल्प करेगा आप कौन से कीवर्ड्स को चूज करो, किस पे आपको काम करना चाहिए। और हर एक ब्लॉगर जो सक्सेसफुल ब्लॉगर्स हैं वो अपने बिगिनिंग के डेज में एहरेफ्स कीवर्ड रिसर्च टूल को जरूर यूज करते हैं। मैंने भी इस टूल को यूज किया अपने स्टार्टिंग के डेज में। अभी राइट नाउ मैं कुछ पेड टूल्स यूज करता हूं, बट स्टार्टिंग आप फ्री टूल से कर सकते हो। बढ़ते हैं अपने अगले फ्री ब्लॉगिंग टूल की तरफ, जो कि है ग्रामरली। अब जब आप ब्लॉग राइट करते हो तो भाई आपसे ग्रामेटिकल मिस्टेक्स भी डेफिनेटली होंगी। भाई मैं तो खुद इंग्लिश मीडियम से हूँ, फिर भी मुझसे ग्रामेटिकल मिस्टेक्स अक्सर हो ही जाती हैं। कहीं मुझे विच लिखना होता है तो व्हाट लिख देता हूँ, दैट लिखना होता है दिस लिख देता हूँ, कई बार ऐसा हो जाता है। तो अब हमसे मिस्टेक हो जाती है तो चलेगा, बट गूगल तो भाई एक यूं कह लो आप एक बॉट है बेसिकली, एक सॉफ्टवेयर कह सकते हो आप, एक टूल है, वो आपकी मिस्टेक्स को नजरअंदाज नहीं करेगा। तो हमें अपने ब्लॉग में ऐसे आर्टिकल्स लिखने हैं जिसमें ग्रामेटिकल मिस्टेक्स होने के चांसेस या तो बिल्कुल जीरो हो या कम से कम हो, ग्रामेटिकल मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। अब मैं जानता हूं हम ह्यूमन बीइंग है भाई, हमसे गलती होगी, तो हम कैसे अपनी ग्रामेटिकल मिस्टेक्स को फिक्स करेंगे, उसके लिए एक बढ़िया सा टूल है G R A double M A R L Y, Grammarly. ठीक है, ये ग्रामरली की ऑफिशियल वेबसाइट है, आप इस वेबसाइट पे जाओगे। अब ग्रामरली एक ऐसा टूल है जो आपके ब्राउजर में ही इंटीग्रेट हो जाता है और जो कुछ भी आप किसी भी वेब पेज पे लिखोगे वो अपने आप उसे मार्क कर देगा कि यहाँ पे मिस्टेक है, आप इसको ठीक करो। तो यहाँ पर आपको कुछ करना नहीं है, सिंपली गूगल पे जाओ पहले तो और टाइप करो G R A double M A R L Grammarly. अगर आप क्रोम ब्राउजर यूज कर रहे हो तो सिंपली टाइप करो C H R O M E Chrome extension. अगर आप फायरफॉक्स यूज कर रहे हो, मोजिला फायरफॉक्स, तो आप यहाँ पे टाइप करो Firefox E X T E N S I O N. Right now मैं फायरफॉक्स यूज कर रहा हूं, तो यहां पर देखो एक ऑप्शन मुझे मिला Grammarly checker and writing app, click करेंगे इस पे। अब मेरे ब्राउजर में ऑलरेडी ग्रामरली टूल को मैंने पहले ही इंटीग्रेट कर रखा है, तो यहाँ पर ये देखो ग्रामरली आपको ऑलरेडी दिख रहा होगा। आपके एंड पे नहीं होगा तो यहाँ पे सिंपली क्लिक कर लेना और ये आपके ब्राउजर में इंस्टॉल हो जाएगा। अब काम कैसे करता है, मैं यहाँ पे गूगल ट्रांसलेट की हेल्प लूंगा। चलो यहाँ पे मान लीजिए मैं ऐसा कुछ टाइप करता हूँ, I wants to eat milk. मान लो मैंने गलत यहाँ पे कुछ भी सेंटेंस टाइप कर दिया है, देखो ये गोला घूम रहा है यहाँ पे, ये ग्रामरली टूल है जो मेरे ब्राउजर में ऑलरेडी इंटीग्रेटेड है और ये खुद पूरे सेंटेंस को चेक करता है। तो अभी आप देखो यहाँ पे इसने वांट्स के नीचे लाइन खींच दी है। जैसे मैं इसके ऊपर माउस रखूंगा तो ये करेक्ट वर्ड मुझे बताता है। यहाँ पे वर्ब गलत है, ये कह रहा है यहाँ पे वांट होना चाहिए। क्लिक कर देंगे, I want to eat milk हो गया। अब हालांकि ये वर्ड जो है गलत है, भाई सेंटेंस करेक्ट नहीं करेगा बट ग्रामेटिकल मिस्टेक्स को ये फिक्स कर देता है। अब दूध को खाया तो नहीं जाता है ना, तो हम यहाँ पे लिखेंगे D R I N K drink milk. दोनों मिस्टेक्स मैंने आपको दिखाई हैं।
सेंटेंस में कोई मिस्टेक निकल रही है, जैसे दूध को अब खाया नहीं जाता है उसको पिया जाता है, तो वो ग्रामरली आपको फिक्स करके नहीं देगा। लेकिन अगर आपकी कोई भी ग्रामेटिकल मिस्टेक है, कहीं पे ऐसा है जैसे वांट्स मैंने लिख दिया था, अब वांट्स वर्ड सेट नहीं होता है, सही जो तरीका है वर्ब यूज करने को वांट होना चाहिए, तो उसने आपको सजेस्ट कर दिया। बाकी दूध को खाना है पीना वो तो आप ही को पता होना चाहिए। तो ग्रामरली टूल आप अपने ब्राउजर में इस तरह से इंस्टॉल कर लोगे, ये अपने आप काम करता है। फिर जहां जहां आप जो कुछ भी टाइप करोगे, अगर आप अपने वर्डप्रेस में एक ब्लॉग बनाते हो और वहां पे अगर आप कुछ भी टाइप कर रहे हो तो ये अपने आप जो गोला था ना, ये वाला गोला अपने आप घूमने लग जाता है कंटेंट पे, और जो भी मिस्टेक होगी वो आपको मार्क करके दिखा देगा रेड लाइन से। आप माउस रख देना या पॉइंटर रखना, करेक्ट वर्ड दिखाया, क्लिक करोगे वो फिक्स कर देगा। तो बहुत ही अच्छा टूल है। मैं अपनी ब्लॉगिंग में बेसिकली इस टूल को हमेशा यूज करता हूं। इवन यूट्यूब के वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी ग्रामरली को जरूर यूज करता हूं। हमारा अगला टूल है चैट जीपीटी। जी हाँ, मैं जानता हूं बहुत पॉपुलर है, लेकिन चैट जीपीटी ने मुझे काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स जनरेट करके दिए हैं और रिजल्ट आपके सामने है। कई सारे लोगों ने ना मेरे ऊपर भी कई सारे वीडियोस बनाए हैं कि भाई आ, मैं ऐसे वीडियोस दिखाता हूं जिसमें चैट जीपीटी और ब्लॉगिंग की हेल्प से हम आर्टिकल को रैंक नहीं करवा सकते। कई लोग कहते हैं भाई सारी चीजें फेक हैं, कई लोग कहते हैं कि आर्टिकल कभी रैंक नहीं करता है, कुछ बेवकूफ ये भी कहते हैं कि आर्टिकल को गूगल बैन कर देगा, जबकि इसका कोई भी you know proof नहीं है, कोई फैक्ट नहीं है। गूगल ने कहीं भी ऑफिशियली ऐसा कुछ भी अनाउंस नहीं किया कभी भी कि वो एआई रिटर्न कंटेंट को बैन कर देगा। बट अब लोगों के पास कंटेंट तो है ही नहीं, तो हमारे वीडियोस लोग पसंद करते हैं, जो दूसरे हमारे कॉम्पिटिटर्स हैं वो बेसिकली हमें ही टारगेट करके हमारे कंटेंट को गलत साबित करने की कोशिश करते हैं। बट मैं आपको प्रूफ दिखाता हूं कि चैट जीपीटी की हेल्प से जो कंटेंट मैंने राइट किया है वो चार महीने से गूगल के फर्स्ट पेज पे फर्स्ट पोजीशन पे रैंक कर रहा है। जी हाँ, फर्स्ट पोजीशन पे। अगर आप अपने एंड पे भी जाना, ठीक है, सारी चीजें मैं ट्रांसपेरेंट दिखाऊंगा, कुछ भी छुपाऊंगा नहीं। अपने एंड पे जाना और टाइप करना how to close Flipkart pay later, ठीक है, ये कीवर्ड है जिसके लिए मेरा आर्टिकल गूगल के फर्स्ट पेज पे फर्स्ट पोजीशन पे रैंक कर रहा है। कितने रिजल्ट्स हैं यहाँ पे? One tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore, दो करोड़ चौदह लाख रिजल्ट्स में से नंबर वन पोजीशन पे रैंक करना अपने आप में मायने रखता है। और इस आर्टिकल को मैंने कब पब्लिश किया था? तेईस अगस्त दो हज़ार तेईस को। आज पच्चीस दिसंबर है, अगस्त के बाद सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, चार महीने टोटल हो चुके हैं। आर्टिकल फर्स्ट पोजीशन पे है। और किसके बारे में लिखा है? मैंने फ्लिपकार्ट के बारे में लिखा है। इवन फ्लिपकार्ट खुद एक ब्रांड है, ब्रांड की ऑफिशियल वेबसाइट भी सेकंड नंबर पर रैंक कर रही है और मेरा आर्टिकल फर्स्ट नंबर पर रैंक कर रहा है। अगर मैं इसको ओपन करके आपको दिखाऊं, जितना भी कंटेंट यहां पे लिखा है ना, सब चैट जीपीटी से ही सजेशन मैंने लिया था। हेडिंग्स वगैरह सब वहां से जनरेट करवाई और हर एक हेडिंग को मैंने अपने वर्ड्स में एक्सप्लेन किया है। मैं ये नहीं कह रहा हूं पूरा चैट जीपीटी कंटेंट मैंने कॉपी पेस्ट मारा है, ऐसा नहीं है। चैट जीपीटी से हम कंटेंट आइडियाज जनरेट करवाते हैं और उन आइडियाज को आप अपने हिसाब से लिखोगे तो ये वो आर्टिकल है। गूगल एड वगैरह मैंने यहाँ पे नहीं लगाया है क्योंकि मेरे ब्लॉग से मोस्टली सेल्स आती है ना, वो एफिलिएट सेल्स आ जाती हैं। दूसरे ब्लॉग्स हैं बेसिकली मेरे पास जिनको मैं रिवील नहीं करता कभी यूट्यूब पे, वहाँ से एडसेंस पे अर्निंग आती रहती है। तो ये वो आर्टिकल है चैट जीपीटी की हेल्प से हमने राइट करवाया है। अब चैट जीपीटी को आप कैसे यूज करोगे, सबसे पहले गूगल पे जाना है आपको और गूगल पे आप टाइप करोगे चैट जीपीटी, बस इतना टाइप करना, सबसे पहली वेबसाइट आ जाएगी chat G P T dot open A I dot com, ठीक है। यहाँ पे आप साइन अप वगैरह कर लेना, फ्री ऑफ कॉस्ट अभी भी है ये। देन वापस हम ब्राउजर पे चलते हैं और मेरा chat GPT account already logged in है। अब हालांकि मैं चैट जीपीटी का प्रीमियम वर्जन यूज कर रहा हूँ जो कि चैट जीपीटी 4 है, बट आपके सामने 3.5 आएगा, ये भी काफी ज्यादा हेल्पफुल है। अब मान लो आपको कोई आर्टिकल लिखना है, जैसे आईफोन चार्जर पे आपको आर्टिकल लिखना है, तो आप यहाँ पे एक प्रॉम्प्ट दे दो, I want to write a blog post on iPhone charger, ठीक है। I don't know what to write in my article, can you help me to plan my content and generate good outlines so that I can write content on them, ठीक है। ऐसा कुछ मैंने यहाँ पे टाइप किया, हम क्वेश्चन मार्क भी लगा देंगे। खैर चैट जीपीटी काफ़ी स्मार्ट टूल है, ये एक एआई टूल है बेसिकली। अगर कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक भी आप कर देते हो ना तो ये समझ लेता है आप क्या कहना चाह रहे हो। और देखो ग्रामरली कितने अच्छे तरीके से काम कर रहा है। यहाँ पे भी ये एक टेक्स्ट एडिटर है, तो ग्रामरली ने यहाँ पकड़ लिया कि भाई ये एक मिस्टेक है, आप इसको ऐसे लिखो, आईफोन ऐसे लिखा जाता है, है ना, फिक्स कर दिया। चार्जर को ये कहेगा चार्जर्स, बट चूंकि हमारा कीवर्ड ही चार्जर है तो इसको हम फिक्स नहीं करेंगे। अब हम एंटर पुश करते हैं। अब ये आपको कई सारी अच्छी आउटलाइंस जनरेट करके देगा। देखो ये सबसे पहले इसने कहा है भाई कि आप इंट्रोडक्शन लिखना है जिसमें आप आईफोन चार्जर के बारे में कुछ लिखो and state the purpose of this article, और ये आर्टिकल आप क्यों लिख रहे हो वो एक्सप्लेन करो। फिर कह रहा है टाइप्स ऑफ आईफोन चार्जर के बारे में एक्सप्लेन करो, किस किस तरह के आईफोन चार्जर्स होते हैं, जैसे कि एप्पल के ऑफिशियल चार्जर्स के बारे में बताओ, थर्ड पार्टी चार्जर है, वायरलेस चार्जर है, फास्ट चार्जर है। अब इतना हम खुद नहीं सोच पाते, हमें बहुत टाइम लगता। चैट जीपीटी ये आइडियाज आपको जनरेट करके देता है। फिर एप्पल के ऑफिशियल चार्जर को एक्सप्लेन करो, इसमें कई सारे इसने पॉइंट्स मेंशन करें, थर्ड पार्टी वाले एक्सप्लेन करो, वायरलेस करो, फास्ट चार्जर करो, टिप्स दे दो भाई आईफोन चार्जर कैसे केयर करनी है। तो देखो कई सारे इसने यहाँ पे पॉइंट्स आपको दिए हैं। एक एक पॉइंट को आप प्रॉपर तरीके से अगर एक्सप्लेन करोगे ना तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपका आर्टिकल रैंक होने से कोई नहीं रोक सकता। कितने ही बेवकूफ़ लोग बैठ करके अपने वीडियोस में बताते रहें कि एआई कंटेंट रैंक नहीं करता है, उनको कहने दो आप। रिजल्ट आपके सामने मैंने खुद दिखाया कि मेरा आर्टिकल गूगल के फर्स्ट पेज पे 4 महीने से रैंक कर रहा है, वो भी फर्स्ट पोजीशन पे। कंटेंट का सारा आइडिया मैंने चैट जीपीटी से ही लिया हुआ था। अब बात करते हैं भाई, कई सारे लोग ये भी कहेंगे एक आर्टिकल खाली रैंक कर रहा है, तो ऐसा नहीं है। मैं वापस चलता हूं, अब दूसरा भी आर्टिकल मैं आपको दिखा देता हूं, क्योंकि blogging में मैंने जो टूल्स यूज किए हैं उनकी बड़ी हेल्प मिली है। हालांकि जो दूसरा मेरा आर्टिकल है वो चैट जीपीटी कंटेंट नहीं है, बट कोई बात नहीं, मैंने मैनुअल लिखा था। अगर आप कीवर्ड टाइप करोगे why WordPress is better than other CMS. अगर ये कीवर्ड हम टाइप करते हैं तो यहाँ पर आप देखो सबसे पहली वेबसाइट वैल्यू कोडर्स डॉट कॉम की है और दूसरा ब्लॉग मेरा आ रहा है websoft global dot com. Even मेरा ब्लॉग उन सारे ब्लॉग्स को आउटरैंक कर रहा है या उनसे ऊपर है जो कि बड़ी-बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, जैसे कि elegant themes dot com, DV theme basically इनकी है, ये भी पीछे हैं। लिंक्डइन का भी रिजल्ट है पीछे है, स्काला होस्टिंग पीछे है, नेमचीप पीछे है। तो कई सारी बड़ी-बड़ी कंपनीज की जो वेबसाइट्स हैं उनके आर्टिकल भी पीछे हैं, बट मेरा आर्टिकल सेकंड पोजीशन पे इस कीवर्ड के लिए रैंक कर रहा है। तो जो स्ट्रेटजीज मैं यूज करता हूं ना वो आप भी यूज करो। मैंने कई सारे वीडियोस पहले भी बनाए हैं। ट्रैफिक लाना बहुत जरूरी है, ये मैटर नहीं करता कि आप फर्स्ट पेज पे हैं कि सेकंड पेज पे हैं। आज की डेट में गूगल ने इतना सारे तरीके ट्रैफिक भेजने के दे रखे हैं, बस आप कंटेंट अच्छा लिखो, बाकी आप सारी चीजें छोड़ दो गूगल के ऊपर। कंटेंट अगर अच्छा है, गूगल को अच्छा लग रहा है, आपका कंटेंट पसंद आ रहा है, तो वो उस पर ट्रैफिक कहीं से भी भेज देगा। ट्रस्ट मी, आपको सिर्फ फर्स्ट पोजीशन का टारगेट नहीं रखना है, कंटेंट पे ध्यान दो, ठीक है। और ये जो आर्टिकल है ना, ये मैंने 2019 में लिखा था और मैनुअली लिखा था। उस टाइम तो चैट जीपीटी मार्केट में आया भी नहीं था। तो मैनुअली भी अगर आप मेहनत करते हो ना तो वो आपको रिजल्ट जनरेट करके जरूर देगा, बशर्ते कंटेंट अच्छा होना चाहिए। हमारा अगला फ्री ब्लॉगिंग टूल है कैनवा। अब जब आप एक ब्लॉग बनाते हो तो आप कस्टम इमेजेस भी डिजाइन करोगे, कहीं ना कहीं आपको जरूरत पड़ ही जाएगी कि आप अपने खुद की इमेजेस डिजाइन करो, खुद का उस पर कुछ टेक्स्ट वगैरह लिखा होना चाहिए, कस्टम इमेजेस होंगी। आप ऐसी इमेजेस कैसे डिजाइन करोगे भाई? एआई टूल जैसे कि लाइम वायर मैंने आपको पहले भी बताया है, उसमें आप कस्टम इमेजेस तो नहीं बना पा रहे हो ना, आप एक प्रॉम्प्ट देते हो उसके हिसाब से वो कुछ रियलिस्टिक टाइप की इमेज बना के दे देगा, मतलब कुछ इलस्ट्रेशंस देता है। बट रियल इमेजेस आप कैसे बनाओगे, उसके लिए आपको हेल्प लेनी है कैनवा की। कैनवा एक फ्रीमियम टूल है, इसका फ्री वर्जन भी है, प्रीमियम वर्जन भी है, बट फ्री वर्जन भी इतना पावरफुल है कि शायद आपको प्रीमियम वर्जन की जरूरत ही ना पड़े। तो कैनवा की ऑफिशियल वेबसाइट है कैनवा डॉट कॉम, ये इंटरफेस है, फ्री ऑफ कॉस्ट। आप पहले साइन अप करना, आप लॉग इन हो जाओगे, कुछ इस तरह का आपको डैशबोर्ड दिखाई देगा। अब जितने भी मेरे यूट्यूब वीडियोज हैं, इंस्टाग्राम की पोस्ट वगैरह हैं, रील्स हैं या फेसबुक पे पोस्ट डालता हूं, उसके जितने भी थंबनेल्स हैं वो सब मैं कैनवा की हेल्प से ही डिजाइन करता हूं। इवन जो मेरे ऑनलाइन कोर्सेज हैं उनका सर्टिफिकेट भी मैं यहीं पे क्रिएट करता हूं और फिर अपने स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करता हूं। तो यहाँ पे कई सारे आपको थंबनेल के डिजाइन देखने को मिलेंगे, ये सारी हिस्ट्री है। अब नया डिजाइन अगर आपको क्रिएट करना है तो टॉप राइट कॉर्नर पे क्रिएट अ डिजाइन का बटन मिलेगा। यहां पर पहले से कुछ प्रीसेट्स अवेलेबल हैं। जैसे मान लो आपको फेसबुक पोस्ट के लिए एक इमेज डिजाइन करनी है, तो यहां पर देखो फेसबुक पोस्ट का लैंडस्केप फॉर्मेट पहले से ही सेट है, जो प्रीसेट है। अब इसका साइज कितना बता रहा है, 940 बाय 788 पिक्सल। भाई हमें साइज तो नहीं मालूम था ना, बट कैनवा में हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जो इमेज का साइज होता है पहले से सेट है, तो आपका वो हेडेक खत्म हो जाता है, आपको बार बार गूगल नहीं करना पड़ेगा। अगर आप इंस्टाग्राम स्टोरी क्रिएट करने जा रहे हो, उसके लिए कोई इमेज डिजाइन करनी है, तो पहले से यहाँ पे प्रीसेट रेडी है भाई, 1080 बाई 1920 पिक्सल इंस्टाग्राम स्टोरी सपोर्ट करता है, वो यहाँ पहले से दिया हुआ है। इसी तरह से अगर आप यूट्यूब का थंबनेल डिजाइन करना चाहते हो भाई, 1280 बाय 720 पिक्सल का होता है। डिजाइनिंग करने का सिंपल सा तरीका है, बस आप इस पर क्लिक करोगे तो न्यू टैब में एक डिजाइनिंग एरिया ओपन हो जाएगा। लेफ्ट हैंड साइड पे कई सारे आपको ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। एक है डिजाइन टैब, यहाँ पे पहले से ही बने बनाए कुछ टेम्पलेट्स हैं जिनको आप सिर्फ एक क्लिक में इंपोर्ट कर सकते हो और बाद में आप चाहो तो उन्हें एडिट कर सकते हो डबल क्लिक करके, इमेज वगैरह सब कुछ रिप्लेस हो जाती है। देन आफ्टर यहाँ पे एलिमेंट्स वाले टैब दिया हुआ है, कई सारे आपको शेप्स मिलेंगे, ग्राफिक्स मिलेंगे, आइकॉन्स मिलते हैं, जीआईएफ इमेजेस मिल जाती हैं, कुछ स्टॉक फोटोज भी आप यूज कर सकते हो जिसमें कॉपीराइट का खैर कोई इशू नहीं होता है। देन टेक्स्ट की यहाँ पे पूरी एक लाइब्रेरी दी हुई है, हंड्रेड से भी ज्यादा टेक्स्ट फॉर्मेट्स या यूकेलो फॉन्ट स्टाइल्स अवेलेबल हैं जिनको आप यूज कर सकते हो। एक चीज का बस आपको ध्यान देना है, कैनवा एक फ्रीमियम टूल है। फ्रीमियम यानी इसका फ्री वर्जन भी है और पेड वर्जन भी है। फ्री वर्जन भी इतना इनफ है कि आपको पेड वर्जन शायद लेने की जरूरत ना पड़े, हालांकि मैं तो पेड वर्जन यूज कर रहा हूं। अब कैसे पहचानोगे आप कि आप किन टूल्स को यूज कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट? यहां पर देखो लेफ्ट हैंड साइड पे जैसे ये एक फॉन्ट स्टाइल दिया हुआ है, यहां पे क्या लिखा है, प्रो लिखा है, मतलब इसको हम सिर्फ कैनवा प्रो में ही यूज कर सकते हैं, पेड वर्जन आपको लेना पड़ेगा। बट आप इस वाले को फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर सकते हो। ये जो हमारे सामने फॉन्ट है, या फिर लाइक एंड सब्सक्राइब जैसे लिखा हुआ है ना, इसको आप फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर सकते हो। मैं एक बार इसको डिलीट करके आपको दिखा देता हूं कैसे यूज करना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लाइक एंड सब्सक्राइब आ गया। अब किसी भी टेक्स्ट को आप रिप्लेस कर सकते हो डबल क्लिक करके, जैसे मैं अपना यहाँ पे नाम लिख देता हूँ, बहुत सिंपल है ये। हालांकि कैनवा के ऊपर पूरा मैंने एक डिटेल्ड वीडियो पहले ही बनाया हुआ है, आप इस वीडियो को जाकर जरूर देखना, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। पूरा ग्राफिक डिजाइनिंग का फुल कोर्स है, बिना ग्राफिक डिजाइनिंग स्किल के, बिना फोटोशॉप के, बिना एडोबी इलस्ट्रेटर के नॉलेज के भी आप अपने खुद की कॉपीराइट फ्री इमेजेस कैनवा में कैसे डिजाइन करोगे, यूट्यूब के थंबनेल कैसे डिजाइन करोगे, इंस्टाग्राम के लिए आप इमेजेस कैसे डिजाइन करोगे, वो सब कुछ मैंने इस वीडियो में एक्सप्लेन किया, तो डिटेल में सिखाया है, जाकर जरूर देख लेना। तो कैनवा की हेल्प से आप कॉपीराइट फ्री इमेजेस को डिजाइन कर सकते हो। हमारा अगला फ्री ब्लॉगिंग टूल है SEMrush। SEMrush एक ब्लॉगिंग इंडस्ट्री का स्विस नाइफ है जिसका कोई मुकाबला नहीं है। एक कीवर्ड रिसर्च टूल है जो हर बड़ा ब्लॉगर यूज करता है। आप यूं कह सकते हो हर ब्लॉगर की सक्सेस के पीछे SEMrush का बहुत बड़ा रोल है। इवन मैं भी आज की डेट में SEMrush यूज करता हूं। तो SEMrush पे आपको सबसे पहले साइन अप कर लेना होता है। अब हालांकि एक पेड टूल है नो डाउट, बट इसको आप फ्री ऑफ कॉस्ट 14 डेज तक यूज कर सकते हो। मैंने फ्री ट्रायल लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से अगर आप साइन अप करते हो ना तो आप 14 डेज तक बिल्कुल इस टूल को 100% फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर पाओगे। अब इसको यूज कैसे करना है, जब आप अपना अकाउंट क्रिएट करोगे इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। नाउ यहां पे देखो एक दिया हुआ है option keyword overview, let's click on it. Okay, अब एचरेफ्स की तरह यहां पर भी आपको अपना कीवर्ड टाइप करना है। लेट्स से आईफोन चार्जर, ठीक है। देन कंट्री हम यहाँ पे यूएस छोड़ सकते हैं। अगर आपको इंडिया में ट्रैफिक चेक करना है इस कीवर्ड के लिए तो फिर आप यहाँ पे इंडिया टाइप कर देना। मैं यूएस के लिए चेक करूंगा, इस वाले ड्रॉप डाउन को एज इट इज छोड़ेंगे एंड देन सर्च पे हम क्लिक करेंगे। अब ये जो टूल है ना, ये आपको इन डेप्थ रिपोर्ट निकाल करके देगा। जी हाँ, बहुत ज्यादा डीप में एनालिसिस करता है। तो सबसे पहले चीज यहाँ पे आपको दिख रही है वॉल्यूम। टोटल ग्लोबल जो यूएस में सर्च वॉल्यूम है ना, इसका मतलब यूएस में सर्च वॉल्यूम जो है वो है चौहत्तर हजार का हर महीने का, और ग्लोबल सर्च वॉल्यूम दो लाख इकतालीस हजार का, मतलब ओवरऑल पूरे वर्ल्ड में दो लाख इकतालीस हजार बार गूगल पे इस कीवर्ड को सर्च किया जाता है। वहीं यूएस में सिर्फ चौहत्तर हजार बार सर्च किया जाता है। ओवरऑल कीवर्ड डिफिकल्टी इस कीवर्ड की है सिक्सटी। अब यहां पे एक चीज आपको समझ में आएगी, जो हमारा एचआरएफ कीवर्ड जनरेटर था ना, वहां पे वो कीवर्ड डिफिकल्टी कितने दिखा रहा था, एट दिखा रहा था, बट SEMrush हमें सिक्सटी दिखा रहा है। अब इस बात से आप समझो कि वो फ्री टूल है तो आपको थोड़ा आइडिया दे रहा था, हालांकि वो एक्यूरेट रिजल्ट्स नहीं देता है, बट SEMrush में आप ऑलमोस्ट एक्यूरेसी तक पहुंच जाते हो। ये जो है ना, ये हंड्रेड परसेंट रियल केडी है इस पर्टिकुलर कीवर्ड का। देन यहाँ पे कई सारे कीवर्ड आइडियाज आपको देखने को मिलेंगे। एक लाख सत्तर हजार से भी ज्यादा कीवर्ड आइडियाज हैं जो आईफोन चार्जर से रिलेटेड हैं, और इसी कीवर्ड से रिलेटेड कितने क्वेश्चंस पूछे जाते हैं गूगल पे, बयालीस हजार से भी ज्यादा क्वेश्चंस गूगल पे पूछे जाते हैं। हम सिंपली क्लिक करेंगे व्यू ऑल एक लाख सत्तर हजार दो सौ बाईस कीवर्ड्स वाले बटन पे। अब आपको कई सारे और भी कीवर्ड आइडियाज यहाँ पे देखने को मिलेंगे। हर एक ब्लॉगर ना इस टूल को जरूर यूज करता है जिनके भी ब्लॉग्स अच्छे खासे चल रहे हैं और जिनकी कमाई धमाई हो रही है। अब यहाँ पे देखो कई सारे आपको और भी ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। केडी तो सेम वही चीज है, कीवर्ड डिफिकल्टी पहले आपको बता चुका हूं मैं, सर्च वॉल्यूम भी आपको बता चुका हूं मैं। यहाँ पे और ऑप्शन मिलेगा, सीपीसी है, कॉस्ट पर क्लिक। अगर इस कीवर्ड के लिए आप रैंक कर जाते हो और आपका गूगल एडसेंस के जो एड्स वगैरह वो चल रहे हैं, कोई भी यूजर अगर उस एड पे क्लिक कर देता है तो एक क्लिक का आपको एक डॉलर बन जाता है, मतलब सीपीसी अच्छा खासा है। वहीं इस वाले कीवर्ड का सीपीसी कितना है, सिर्फ zero point zero seven USD है, तो बहुत कम हो गया ये। देन एक नई चीज आपको और देखने को मिलेगी, इस कीवर्ड का जो रिजल्ट्स हैं, नंबर ऑफ रिजल्ट्स, मतलब कितने ब्लॉग्स रैंक कर रहे हैं इस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए गूगल पे, कितने 1.2 बिलियन ब्लॉग्स जो रैंक कर रहे हैं। अब ये आपको एचआरएफ तो नहीं बताएगा ना, बट SEMrush चूंकि पेड टूल है तो ये आपको कई सारे इन डेप्थ रिजल्ट निकाल के देता है। वहीं पे एक कीवर्ड और है, जैसे कि आईफोन 14 चार्जर है। अब इसका देखो आप, सर्च वॉल्यूम 12,000 से भी ज्यादा है, केडी 44 है, लेकिन अगर आप इसके रिजल्ट देखोगे ना, कितने ब्लॉग रैंक कर रहे हैं इस एग्जैक्ट कीवर्ड के लिए, सिर्फ 99 रैंक करना है गूगल पे। कंपटीशन बहुत कम हो गया है, है ना। तो आप इस कीवर्ड को चूज कर सकते हो, ये भी एक फैक्टर है। अब यहाँ पे हम कुछ फिल्टर्स लगा सकते हैं, जैसे केडी का दिया हुआ है, हम चाहते हैं कि सिर्फ वही कीवर्ड हमारे सामने आए जिनकी मैक्सिमम कीवर्ड डिफिकल्टी 20 है, मतलब 0 से 20 तक की कीवर्ड डिफिकल्टी वाले कीवर्ड से हमको दिखाओ। तो यहाँ मैक्सिमम रेंज में हम डाल देते हैं 20 एंड देन अप्लाई करेंगे।
ओके, सो अभी कितने कीवर्ड्स फिल्टर आउट होगा? 323 ऐसे कीवर्ड्स हैं जिनका कीवर्ड डिफिकल्टी मैक्सिमम 20 तक ही जाता है। एक कीवर्ड है आईफोन 14 नॉट चार्जिंग, KD 18 है, सर्च वॉल्यूम 880 का है, लेकिन रिजल्ट कितने आ रहे हैं? 276 मिलियन ब्लॉग्स पहले से रैंक कर रहे हैं। वहीं एक और कीवर्ड है can Apple watch charger charge iPhone, एक क्वेश्चन है बेसिकली ये, KD 20 जरूर है बट इसका अगर आप रिजल्ट देखोगे ना सिर्फ 74 ब्लॉग्स ही इस क्वेश्चन के लिए रैंक कर रहे हैं। तो आप इसको एज अ FAQ अपने ब्लॉग में यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे कई सारे इन डेप्थ रिजल्ट्स आपको देखने को मिलते हैं। अब हमें और भी चेक करना है, मान लो हम चेक करना चाहते हैं भाई जैसे ये है ना, अब इस कीवर्ड के लिए एक्चुअल में कितने ब्लॉग रैंक कर रहे हैं, कौन कौन से ब्लॉग रैंक कर रहे हैं, कितने तो चलो हमने मालूम कर लिया, कौन कौन से ब्लॉग रैंक कर रहे हैं। तो आप सिंपली इस पर बस क्लिक कर दोगे तो अब ये और भी इन डेप्थ रिजल्ट्स आपको निकाल करके देगा। ये देखो अब आप इस कीवर्ड का जो एग्जैक्ट सर्च वॉल्यूम है 390 है यूएस में, ग्लोबल है 850, कीवर्ड डिफिकल्टी 20 है और यहाँ पर 74 रिजल्ट्स हैं। सबसे टॉप पे क्योरा की वेबसाइट रैंक कर रही है, देन आफ्टर एंकर है कोई वेबसाइट वो रैंक कर रही है, फिर एप्पल की आ रही, फिर एप्पल की है, फिर E S R gear dot com है। तो यहाँ पे आप ये भी देख सकते हो भाई कि कौन कौन सी वेबसाइट इस कीवर्ड के लिए रैंक कर रही है। आप हर एक वेबसाइट पे जा करके उनके कंटेंट को भी चाहो तो चेक करो, क्योंकि अगर ये ब्लॉग रैंक कर रहा है ना टॉप पे, इसका मतलब गूगल को इसका कंटेंट पसंद आ रहा है, तो आप इसके जैसा कंटेंट भी लिख सकते हो। इसका कंटेंट कॉपी पेस्ट नहीं करना है, इसके जैसा कंटेंट आप भी लिख सकते हो, ठीक है। तो SEMrush आपकी you know काफी ज्यादा हेल्प करता है आपके ब्लॉग की सक्सेस में। तो ये हमारा एक अच्छा टूल है, इसको फ्री ऑफ कॉस्ट भी आप साइन अप कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने फ्री ट्रायल का लिंक दिया है, 14 डेज तक बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यूज करो। हमारा अगला फ्री ब्लॉगिंग टूल है Uber Suggest. Uber Suggest by Neil Patel एक शानदार कीवर्ड रिसर्च टूल है जिसकी हेल्प लेकर के आप अपनी ब्लॉगिंग जर्नी को स्टार्ट कर सकते हो। गूगल पे सिंपली आप टाइप करोगे U B E R S U G G E S T Uber Suggest, सबसे टॉप की फर्स्ट वेबसाइट आएगी नील पटेल वाली, इसको आप ओपन कर लेना। अब ये एक ऐसा टूल है जो आपको और भी अच्छे रिजल्ट्स निकाल के देता है। SEMrush के बराबरी के तो नहीं, लेकिन हाँ फ्री ऑफ कॉस्ट है भाई, तो आप स्टार्टिंग तो कर ही सकते हो। अब मान लीजिए यहाँ पे मैं कीवर्ड टाइप करता हूँ मेक अ वेबसाइट, और मुझे चेक करना है इसका सर्च वॉल्यूम क्या है, इससे रिलेटेड कुछ और भी कीवर्ड्स मुझे मिल जाएं। यूएस में चेक करते हैं, सर्च पे क्लिक करेंगे। अब ये कह रहा है भाई इसको यूज करने के लिए ना मुझे free of cost sign up करना पड़ेगा, तो जीमेल के थ्रू फटाफट फ्री साइन अप कर लेते हैं। तो ये इंटरफेस ओपन होकर के आ गया, ठीक है। जैसे आप साइन अप करोगे इस तरह का इंटरफेस आएगा। इसमें भी कई सारे अच्छे आइडियाज आपको मिलेंगे। जो मैंने कीवर्ड टाइप किया मेक अ वेबसाइट, उसका सर्च वॉल्यूम ऑलमोस्ट दस हजार का है। जो एसईओ डिफिकल्टी है, मतलब ऑर्गेनिकली जो डिफिकल्टी है वो 82 है, पेड डिफिकल्टी 46 है इस कीवर्ड के लिए। मतलब अगर आप एड्स चलवाते हो पैसे पे करके तो भी कीवर्ड डिफिकल्टी जो आ रही है वो कितनी है, 46 है। और ऑर्गेनिकली अगर आप एसईओ के थ्रू रैंक करना चाहते हो इस कीवर्ड के लिए तो फिर कीवर्ड डिफिकल्टी है 82।
और इस कीवर्ड का जो सीपीसी है ना बहुत हाई है, चौबीस डॉलर का है। मतलब अगर आपका ये ब्लॉग रैंक कर जाता है, गूगल एड डिस्प्ले हो रहा है, किसी बंदे ने एक क्लिक कर दिया ना तो चौबीस डॉलर की कमाई होगी एक क्लिक के ऊपर। तो इस कीवर्ड पर रैंक करना ही बहुत बड़ी बात है। देन यहाँ पे आपको कई सारे कीवर्ड आइडियाज देखने को मिलेंगे, जैसे make a website GoDaddy, इसे लोग सर्च करते हैं अट्ठारह हजार बार, सीपीसी आठ डॉलर का है और पेड जो इसका डिफिकल्टी है वो ट्वेंटी थ्री है। Then make a website, मतलब कई सारे रिलेटेड यहाँ पे रिजल्ट्स आपको देखने को मिलते हैं, तो यहाँ से भी आपको अच्छा खासा आइडिया मिल जाता है। अब इस कीवर्ड के लिए भी कौन कौन सी वेबसाइट टॉप पे रैंक करी देखो वो भी दिखा रहा है। रेंडर फॉरेस्ट है, हाउ टू गीक है, होस्ट गेटर है, इज इट डब्ल्यू पी वगैरह है। तो कई सारी वेबसाइट इस कीवर्ड के लिए भी रैंक कर रही है, है ना। तो सीपीसी काफ़ी हाई है इस कीवर्ड का। तो ऊबर सजेस्ट भी आप यूज़ कर सकते हो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। और कुछ और भी अगर आपको यू नो एक्स्ट्रा एक्सप्लोर करना है तो फिर आपको अपग्रेड करना पड़ेगा, है ना। तो ये भी टूल काफ़ी बढ़िया है। हमारा अगला फ्री ब्लॉगिंग टूल है गूगल ट्रेंड्स। अब गूगल ट्रेंड्स का खैर कई सारे मैंने पहले भी वीडियोस बनाए हैं, काफ़ी काम का टूल है। अगर आप एक न्यूज़ ब्लॉग वगैरह बना रहे हो तो आप गूगल ट्रेंड की हेल्प ले सकते हो। सिंपली हम गूगल पे टाइप करेंगे गूगल ट्रेंड्स, गूगल का ऑफिशियल टूल है, सबसे पहली वेबसाइट आ रही है। आप सिंपली इसे ओपन करोगे, न्यूज़ ब्लॉग में काफ़ी हेल्प मिलती है। आजकल क्या चल रहा है मार्केट में, अगर आप एक न्यूज़ ब्लॉग बना रहे हो तो उस पर लेटेस्ट न्यूज़ ही आपको डालनी होती है। गूगल ट्रेंड पे वो सारे आइडियाज़ आपको मिल जाते हैं। तो हम सिंपली जाएंगे ट्रेंडिंग नाउ पे, अभी क्या ट्रेंड चल रहा है गूगल पे, किन किन चीज़ों को ज़्यादा सर्च किया जा रहा है, वो सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो डेली सर्च ट्रेंड है, देखो डेट पड़िएगा पच्चीस दिसंबर दो हज़ार तेईस, अभी मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अटल बिहारी वाजपेयी जी को लोग ज़्यादा सर्च कर रहे हैं, ये क्वेरी टाइप कर रहे हैं। जब आप इसको एक्सपेंड करोगे तो आप देखो यहाँ पे क्या क्या लिखा जा रहा है। Atal Bihari Vajpayee birthday, I think उनका बर्थडे है आज। PM Modi says floral tribute at, और जो कुछ भी यहाँ पे लिखा है, ये एक न्यूज़ ब्लॉग है। इसी तरह से ये भी एक न्यूज़ ब्लॉग है। तो भाई अटल बिहारी वाजपेयी जी की आज जयंती है, एनिवर्सरी है बेसिकली। तो ये कीवर्ड काफी ज़्यादा सर्च किया जा रहा है। कितनी बार सर्च हो रहा है? पचास हजार से भी ज्यादा बार सर्च किया जा रहा है। सेंटा क्लॉज सर्च हो रहा है पचास हजार ज्यादा। तुलसी पूजन दिवस है, डीएमके दयानिधि मरन, ये भी कोई टॉपिक है जिसको लोग बीस हजार से भी ज्यादा बार सर्च कर रहे हैं। वहीं रियल टाइम सर्च ट्रेंड अगर आप देखोगे इंडिया में, है ना, यहाँ पे कंट्री का ऑप्शन भी है, इंडिया में क्या ट्रेंड चल रहा है वो देखो। पेटीएम एम्प्लॉय 197 कम्युनिकेशन से रिलेटेड भी कोई न्यूज आ रही है और चार्ट आप देखो ऊपर की तरफ बढ़ रहा है, मतलब कुछ ज्यादा ही ट्रेंडिंग कर रहा है। इसे आप एक्सपैंड करोगे तो यहाँ पे आपको आइडियाज देखने को मिलेंगे। ये देखो दो घंटे पहले इंडिया टुडे ने क्या लिखा है, Paytm fires 1000 employees as it aims to save 15% of staff cost. Paytm ने हजार एम्प्लॉय को निकाल दिया है, ये ट्रेंडिंग न्यूज चल रही है। चार्ट देखो कैसे उठ के जा रहा है, हंड्रेड में से इंटरेस्ट देख रहे हो आप कितना है, है ना। तो ये बेसिकली एक ऐसा टूल है जो आपको ट्रेंडिंग टॉपिक्स के बारे में आइडियाज देता है। आप इसके बारे में लिख सकते हो, आप खुद से बैठ के तो नहीं सोच पाते ना, but Google trend real result आपको दिखाता है। आप भी ऐसी न्यूज़ वगैरह डाल करके अपने न्यूज़ ब्लॉग को रैंक करवा सकते हो, ट्रैफिक वगैरह भर भर के ला सकते हो। अगर आपको न्यूज़ ब्लॉग बनाना नहीं आता है तो आप इस वीडियो को जाकर देखना, इसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। न्यूज़ ब्लॉग जीरो लेवल से लेकर कैसे हम उसको सक्सेसफुल बना सकते हैं, वो सारी चीज़ें मैंने एक्सप्लेन की हैं।
हमारा अगला फ्री ब्लॉगिंग टूल है answer the public dot com. अब ये टूल क्या करता है, बड़े कमाल का टूल है, मैं आपको दिखाता हूँ। आपको वेबसाइट ओपन करनी है A N S W E R the P U B L I C dot com, answer the public dot com. ये भी नील पटेल की तरफ से एक फ्री टूल है। ये बंदा दिख रहा है ना, ये दिख जरूर ऐसा रहा है, लेकिन भाई बहुत कमाल का बंदा है, पूरा वर्ल्ड का टॉप डिजिटल मार्केटर आप कह सकते हो उसको। तो, अ, यहाँ पर बेसिकली अब आप कोई एक कीवर्ड टाइप करो, जैसे गूगल में कीवर्ड टाइप कर देता हूँ मेक अ वेबसाइट, बस मैंने ये टाइप किया है। कंट्री मान लो हम यूएस टारगेट कर रहे हैं तो यहाँ पे टाइप करते हैं United States and then search पे क्लिक करेंगे। अब देखो ये टूल आपको क्या करके देगा। आप चाहो तो इस पे free of cost sign up भी कर लेना, ठीक है। यहाँ पर register for free and get का ऑप्शन भी आ रहा है। नाउ 127 क्वेश्चंस मेक अ वेबसाइट से रिलेटेड हैं, मैं आपको दिखाता हूँ क्या चीज़ है। ये देखो आप यहाँ पे, ये देख रहे हो, यहाँ पे मेक अ वेबसाइट से रिलेटेड कौन-कौन से क्वेश्चंस इंटरनेट पे पूछे जाते हैं, उन सारे क्वेश्चंस की लिस्ट आपको यहाँ मिलेगी। जैसे एक क्वेश्चन कैन से रिलेटेड है, can I make a website on my phone, make a website word आ गया। Can chat GPT make a website, एक कॉमन क्वेश्चन है। Can you make a website on Canva, एक क्वेश्चन है। इसके बाद वाई से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, why build a website from scratch, why build a website, then who से, who can create a website for my business, who create a website, then what से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। इसके बाद यहाँ वेयर से रिलेटेड है, व्हेन से रिलेटेड है, व्हाट से रिलेटेड है, देन हाउ से रिलेटेड है, कैन से रिलेटेड है। अब इसका मतलब क्या है, इसका बेनिफिट आपको कैसे मिलेगा। गूगल पे चलते हैं। यहाँ पे मान लो मैंने टाइप किया है मेक अ वेबसाइट, बस इतना मैंने टाइप कर दिया। जब मैं ये टाइप करता हूं तो यहाँ पे कुछ रिजल्ट्स तो पहले मुझे देखने को मिल रहे हैं। इसके बाद एक सेक्शन आता है पीपल ऑल्सो आस्क, है ना। गूगल की तरफ से एक नया फीचर ये ऐड किया गया, आई थिंक एक या डेढ़ साल हो गया। इस तरह के ये रिजल्ट्स भी आपको देखने को मिलते हैं। ये बेसिकली फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हैं जो डिफरेंट डिफरेंट ब्लॉग से फेच करके गूगल अपने रिजल्ट्स में दिखाता है। अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा, क्वेश्चन क्या है, can I make a website for free, थोड़ा सा आंसर यहां पे दिया है और बाकी रिमेनिंग पूरा ब्लॉग पोस्ट लिंक है। ये देखो आप, है ना, हब स्पॉट से इसने उठाया है। कोई बंदा क्लिक करेगा तो हब स्पॉट की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। मतलब ट्रैफिक जो ड्राइव हो रहा है ना, वो पीपल ऑल्सो आस्क वाले सेक्शन से ड्राइव हो रहा है। ये गूगल का नया फीचर है। जब आप इस तरह के क्वेश्चंस अपने ब्लॉग पोस्ट में इंक्लूड करते हो तो उन क्वेश्चंस के पीपल ऑल्सो आस्क में रैंक करने के चांसेस ज्यादा होते हैं, बढ़ जाते हैं। आपको यहां से भी ट्रैफिक मिल सकता है। इसलिए आंसर द पब्लिक का यूज करके जो कॉमन क्वेश्चंस जो मोस्टली सर्च किए जाते हैं उन क्वेश्चंस को आप उठाओ, फ्रिक्वेंटली आस्क्ड वाला सेक्शन बनाओ, जो कि पहले ही मैंने अपने ब्लॉगिंग के फुल कोर्स वाले वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है। उसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो आप फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस को अपने पूरे ब्लॉग पोस्ट में जरूर इंक्लूड करा करो। तो ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टूल्स हैं जो मोस्टली मैं भी अपने ब्लॉगिंग में यूज करता हूं, काफी हेल्प मुझे मिलती है और मेरे ब्लॉग आर्टिकल शायद इसी वजह से फर्स्ट पेज पर रैंक भी कर पा रहे हैं। और ट्रैफिक क्लिक मैंने सब कुछ आपको दिखाया है, सब कुछ लाइव था। फिर से एक बार इस पेज को रिफ्रेश कर दूं एट द वेरी एंड ताकि आपका भरोसा बना रहे, मैं कोई भी चीज आपसे फेक नहीं कहूंगा। अभी भी देख सकते हो आप यहाँ पे ट्रैफिक है 28 दिन का। अगर मैं लास्ट 3 मंथ्स का दिखाऊं, अप्लाई कर दूं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो थ्री मंथ्स में सत्रह हज़ार से ज़्यादा क्लिक्स हैं और तीन लाख से ज़्यादा का इंप्रेशन है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी बात पे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कोई भी चीज़ ऐसी है जो आपको लग रही है कि यार वो रिजॉल्व होनी चाहिए, माइंड में कोई क्वेश्चन है, कॉमेंट ज़रूर करना, मैं चौबीस घंटे में पर्सनली आपको रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।